हम लोग हमेशा महाभारत के संजय की चर्चा करते हैं, जिन्हें उस युद्ध का संजीव वर्णन धृतराष्ट्र को सुनाने के लिए विशेष दिव्य दृष्टि मिली थी। आखिर कौन थे संजय? उस युद्ध के बाद उनका क्या हुआ? यह सब जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। और हमारी वीडियो देखने वाले निन्यानवे प्रतिशत लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। अगर आप भी उन निन्यानवे प्रतिशत लोगों में आते हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। धृतराष्ट्र को महाभारत युद्ध का संजीव वर्णन सुनाने के लिए महर्षि वेदव्यास ने संजय को दिव्य दृष्टि प्रदान की थी। असल में संजय पेशे से बुनकर और धृतराष्ट्र के मंत्री थे। युद्ध के बाद उनकी चर्चा आमतौर पर खत्म ही हो गई थी। राजा धृतराष्ट्र संजय का सम्मान करते थे। संजय एक सूत पुत्र थे और जाति से बुनकर थे। हमारे पुराणिक ग्रंथ और महाभारत की कहानियाँ बताती हैं कि संजय बेहद विनम्र और धार्मिक स्वभाव के व्यक्ति थे। जैसा कि संजय एक सूत पुत्र थे, लेकिन उन्होंने महर्षि वेदव्यास से दीक्षा लेकर ब्राह्मण तत्व ग्रहण किया था, अर्थात वह बुनकर से ब्राह्मण बन गए थे। वेदादि विद्याओं का अध्ययन करके वह धृतराष्ट्र के राज्यसभा के सम्मानित मंत्री भी बन गए थे। जब कुरुक्षेत्र में महाभारत का युद्ध प्रारंभ होने वाला था, तब वेद व्यास जी धृतराष्ट्र के पास गए और उनसे इस युद्ध को रोकने के लिए कहा। तब धृतराष्ट्र कहते हैं कि ऋषिवर, मैं तो स्वयं यह नहीं चाहता कि युद्ध हो, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे पुत्र मेरे ही वश में नहीं है। तब ऋषि कहते हैं कि ठीक है, मैं तुम्हें दिव्य दृष्टि देता हूँ, जिससे तुम स्वयं इस सर्वनाश को देख सको, ताकि तुम्हें भी इस बात का पछतावा हो कि तुमने अपने पुत्रों को अधर्म करने से क्यों नहीं रोका। धृतराष्ट्र ऐसा करने से उन्हें रोक देते हैं और कहते हैं कि संजय को यह दिव्य दृष्टि प्रदान कीजिए ताकि मैं इससे सुन सकूँ कि कौन वीरगति को प्राप्त हुआ है। तब ऋषि वेदव्यास जी संजय को दिव्य दृष्टि प्रदान कर देते हैं। बहुत कम लोग संजय के बारे में जानते हैं। गीता की शुरुआत संजय और धृतराष्ट्र के संवाद से ही शुरू होती है। संजय हस्तिनापुर में बैठे ही कुरुक्षेत्र में हो रहे युद्ध का वर्णन धृतराष्ट्र को सुनाते हैं। अठारह दिनों तक चलने वाले महाभारत युद्ध की हर घटना का संजय वर्णन करते हैं। संजय को दिव्य दृष्टि प्राप्त थी, अतः वह युद्ध क्षेत्र का समस्त दृश्य महल में बैठे ही देख सकते थे। नेत्रहीन धृतराष्ट्र ने महाभारत युद्ध का प्रत्येक अंश उनकी वाणी से ही सुना था। संजय प्रारंभ से अंत तक धृतराष्ट्र के साथ ही रहते हैं। महाभारत का युद्ध समाप्त हो जाने के बाद भी वह उनके मार्गदर्शन की भांति ही कार्य करते हैं। यह बहुत ही आश्चर्य वाली बात है कि एक ओर जहाँ धृतराष्ट्र देख नहीं सकते थे, वहीं संजय के पास दिव्य दृष्टि थी। कहते हैं कि संजय श्री Krishna के भक्त थे और वह धृतराष्ट्र के मंत्री भी थे, अतः उन्होंने कभी भी अपनी भक्ति को मंत्री से नहीं टकराने दिया। दोनों में ही उन्होंने संतुलन बनाया रखा। फिर भी संजय अपनी स्पष्टवादिता के लिए प्रसिद्ध थे। वह धृतराष्ट्र को सही सलाह देते रहते थे। एक ओर वे जहाँ Shakuni की कुटिलता के बारे में सजग करते थे और दूसरी ओर वह Duryodhan द्वारा पांडवों के साथ किए जाने वाले अधर्म के प्रति भी धृतराष्ट्र को अवगत कराते रहते थे। वह धृतराष्ट्र के संदेश वाहक भी थे। कहते हैं कि भगवान श्री Krishna के मुख से गीता को Arjun के बाद संजय ने ही सुना था। संजय श्री Krishna Arjun संवाद के साक्षी थे।
उन्होंने महाभारत के सभी प्रमुख योद्धाओं के बारे में विस्तार से वर्णन किया है। कहते हैं कि गीता का उपदेश दो लोगों ने ही सुना था, एक अर्जुन और दूसरा संजय। यही नहीं, देवताओं के लिए भी दुर्लभ विश्व रूप तथा चतुर्भुज रूप का दर्शन सिर्फ इन दो लोगों ने ही किया था। गीता के अंतिम अष्टादश अध्याय के श्लोक चौहत्तर से पचहत्तर में संजय धृतराष्ट्र से कहते हैं, इस प्रकार मैंने वासुदेव और महात्मा अर्जुन के इस विलक्षण तथा रोमांचकारी संवाद को सुना, लेकिन कैसे? तो श्री व्यास जी की कृपा से, उनकी दी हुई दिव्य दृष्टि से मैंने इस परम गोपनीय योग को साक्षात योगेश्वर श्री Krishna को कहते हुए सुना है। महाभारत युद्ध के पश्चात अनेक वर्षों तक संजय Yudhishthir के राज्य में ही रहे। इसके पश्चात धृतराष्ट्र, गांधारी और कुंती के साथ उन्होंने भी संन्यास ले लिया। बाद में धृतराष्ट्र की मृत्यु के बाद वह हिमालय चले गए, जहां से वह फिर कभी नहीं लौटे। दरअसल महाभारत युद्ध के पंद्रह वर्ष बाद धृतराष्ट्र, गांधारी, संजय और कुंती वन में चले जाते हैं। तीन साल बाद एक दिन धृतराष्ट्र गंगा में स्नान करने के लिए जाते हैं और उनके जाते ही जंगल में आग लग जाती है। वह सभी धृतराष्ट्र के पास आते हैं। संजय उन सभी को जंगल से चलने के लिए कहते हैं, लेकिन दुर्बलता के कारण धृतराष्ट्र वहां से नहीं जाते। गांधारी और कुंती भी नहीं जाते हैं। जब संजय अकेले ही उन्हें जंगल में छोड़ के चले जाते हैं, तब तीनों लोग आग में झुलसकर मर जाते हैं। संजय उन्हें छोड़कर हिमालय की ओर प्रस्थान करते हैं, जहां वह एक सन्यासी की तरह ही रहते हैं। बाद में नारद मुनि Yudhishthir को यह दुखद समाचार देते हैं। Yudhishthir वहां जाकर धृतराष्ट्र, गांधारी और माता कुंती की आत्म शांति के लिए धार्मिक कार्य करते हैं। तो मित्रों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।